नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में हरी चूड़ियां पहनना, सपने में हरी चूड़ी देखना, सपने में हरी चूड़ी खरीदना, सपने में हरी चूड़ियों की विभिन्न अवस्थाएं आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में हरी चूड़ी देखना कैसा होता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं, हरा रंग समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में अगर आप एक अविवाहित स्त्री हैं और आप सपने में हरी चूड़ियां पहनती हैं तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आप समृद्धि को प्राप्त करेंगी, आमदनी की आपकी बढ़ेगी, आपकी परचेजिंग पावर बढ़ सकती है। वहीं अब बात कर लेते हैं, अगर आप एक विवाहित स्त्री हैं और आप सपने में हरी चूड़ियां अपने आप को पहनते हुए देखती हैं तो ये सपना सौभाग्य को प्रदर्शित करता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके द्वार पर सौभाग्य दस्तक दे सकता है। अगर अभी के टाइम पर आपके घर में तंगी है, बीमारी है या आपके घर में पैसे की कमी है, आने वाले समय में ये समस्याएं दूर होने वाली हैं। अगर आपके पति अभी के टाइम पर आपसे रूडली बिहेवियर करते हैं तो आने वाले समय में उनके स्वभाव में सकारात्मक परिवर्तन आने लगेगा। वहीं अब बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में अपने आप को हरी चूड़ियाँ खरीदते हुए देखते हैं तो ये बेहद ही बढ़िया सपना होता है। ये सपना हमें बताता है कि आने वाले दिनों में हमारी आय में वृद्धि होगी। आय में वृद्धि होगी तो हमारी परचेजिंग पावर बढ़ सकती है। भाई हम बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में हरी चूड़ियाँ किसी को दान में देते हैं तो ये बेहद ही बढ़िया सपना होता है। ये सपना हमें बताता है कि आने वाले दिनों में हमारी प्रवृत्ति धार्मिक होने वाली है। हमारे अंदर धार्मिक भावना उत्पन्न होगी, जिसकी वजह से हम अच्छे कर्म करेंगे और जब अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छे फल भी हमको निश्चित ही प्राप्त होंगे। अब बात कर लेते हैं, सपने में आप अगर अपनी कलाई से हरी चूड़ियों को उतारते हुए देखते हैं तो ये बेहद ही अशुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके सुहाग पर थोड़ा बहुत संकट उत्पन्न हो सकता है। भाई अब बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में देखते हैं कि आपके हाथों से हरी चूड़ियाँ टूट जाती हैं तो वो अशुभ होता है। इसका मतलब होता है आने वाले समय में आर्थिक हानि होगी, पति वगैरह के स्वास्थ्य पर संकट हो सकता है, पति वगैरह को जो है हल्की फुल्की चोटें भी लग सकती हैं और हो सकता है कि वह बीमार भी हो जाएं। ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, बस यहीं तक स्वप्न शास्त्र कहता है। अब बात कर लेते हैं, ऐसा सपना अगर आपको आता है तो इसके प्रभाव को कम कैसे किया जाए। तो इसके प्रभाव को कम करने का एक ही तरीका होता है कि आप जल्द से जल्द इस सपने को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें।
शेयर करेंगे तो इस सपने का प्रभाव कम हो जाता है, जिससे आने वाले प्रभाव भी लगभग समाप्त ही हो जाते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखते हैं।